नमस्कार दोस्तों, मैंने कल के दिन एक वीडियो बनाया था कि अगर chemcon share अपना 520 का रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे देता है तो उसके बाद इस शेयर में हमें एक अच्छी तेज़ी देखने को मिलेगी। और आज आप देखो कि इस शेयर ने एक अच्छी ओपनिंग दी, फिर इस शेयर ने इस लेवल के ऊपर में होल्ड किया और उसके बाद एक अच्छी तेज़ी आ गई। इस शेयर ने आज का अपना हाई प्राइस बनाया था 565 के नज़दीक में, पर दोस्तों ऊपर के लेवल से इस शेयर में हमें सेलिंग प्रेशर देखने को मिला है। और दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है वो है कि आज का जो इस शेयर ने ब्रेकआउट दिया है, ये ब्रेकआउट एक वैलिड ब्रेकआउट है। और दोस्तों उसके पीछे का एक इम्पोर्टेंट रीज़न है कि इस शेयर में हमें आज के दिन में बहुत अच्छे वॉल्यूम्स देखने को मिले हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो बड़ी हरी इमारत हमें देखने को मिली है, मतलब बहुत अच्छे वॉल्यूम्स हुए हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में मैं करूंगा वापस से chemcon share का टेक्निकल एनालिसिस और हम देखेंगे कि क्या अभी भी इस शेयर को ख़रीदने का मौका है या फिर इस शेयर में हमें गिरावट देखने को मिलेगी। हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे क्या टारगेट्स रहेंगे और अंत में मैं आपको बताऊंगा कि इस शेयर में हमारा स्टॉप लॉस क्या रह सकता है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो अगर बात आती है इस शेयर में हमारे सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों ये वाला जो लेवल था 520 का लेवल, ये लेवल इस शेयर के लिए एक इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस था। पर जैसे कि आप आज आप आपने देखा कि इस शेयर ने इसका ब्रेकआउट दे दिया, तो स्टॉक मार्केट में जो भी रेजिस्टेंस रहता है और अगर कोई भी शेयर उस रेजिस्टेंस का ब्रेकआउट दे देता है तो वो रेजिस्टेंस उस शेयर के लिए एक सपोर्ट का काम करने लगता है। तो यहाँ पर दोस्तों अगर इस शेयर में कोई भी गिरावट आती है तो मुझे लगता है ये शेयर 520 के लेवल पर ही सपोर्ट लेगा। दोस्तों अगर बात आती है इस शेयर में हमारे नए रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो दोस्तों इस शेयर में अभी एक जो दूसरा इम्पोर्टेंट रेजिस्टेंस है वो है फाइव सिक्सटी फाइव रुपीज़ का लेवल। यहाँ पर आप देखो इस शेयर ने पहले भी इधर रेजिस्टेंस फेस किया था, उसके बाद इस शेयर में गिरावट आ गई थी। गिरावट के बाद अभी जब तेज़ी आई है तो यहाँ पर आप देखो इस शेयर ने इसी लेवल पर रेजिस्टेंस फेस किया है। आइए दोस्तों अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ और टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखो एमएसीडी का तो एक बुलिश क्रॉसओवर कल ही हो गया था, मैंने आपको बता दिया था। और जो आरएसआई है वो भी अभी बहुत ज़्यादा बुलिश हो गए हैं। तो हम कह सकते हैं दोनों टेक्निकल इंडिकेटर बुलिश है और हमें बाइंग का सिग्नल कर रहे हैं। आइए दोस्तों अब हम देख लेते हैं इस शेयर को खरीदने के बेस्ट लेवल्स कौन से रहेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर अभी हमें इस शेयर को खरीदने के दो अच्छे ऑप्शंस है। पहले तो अगर इस शेयर में यहाँ से तेज़ी आ जाती है और ये शेयर 565 का रेजिस्टेंस ब्रेक कर देता है तो भी हम इस शेयर में एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इस शेयर में मेरे टारगेट्स रहेंगे सिक्स हंड्रेड रुपीज़ से लेकर सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ तक के शॉर्ट टर्म में।
पर दोस्तों अगर ये शेयर अपना ये रेजिस्टेंस ब्रेक नहीं करता तो इस शेयर में छोटी सी गिरावट आने की संभावना रहेगी और अगर ये शेयर 520 के नज़दीक मिलता है तो भी हम इस शेयर में एंट्री ले सकते हैं। उसके बाद दोस्तों इस शेयर में जो मेरा टारगेट रहेगा वो सेम रहेगा, सिक्स हंड्रेड रुपीज़ से सिक्स फिफ्टी रुपीज़ तक के शॉर्ट टर्म में। मिड टू लॉन्ग टर्म में इस शेयर में हमें और अच्छी तेज़ी देखने को मिल सकती है। पर दोस्तों अगर ये शेयर फाइव ट्वेंटी का लेवल ब्रेक कर देता है और उसके बाद इस शेयर में गिरावट आती है तो एक बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। इसलिए आप यहाँ पर दोस्तों फाइव हंड्रेड फिफ्टीन रुपीज़ का स्टॉप लॉस क्लोजिंग बेसिस पे लगा सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है क्योंकि ये वीडियो एक एजुकेशनल वीडियो है। धन्यवाद।